तो आज हम सिखने वाले 10 स्टेंडर का Mathematics Part 1 उसमें हम देखने वाले चाप्टर No.1 इसका नाम है Linear Equations in 2 Variables अभी पहले भी मैंने बता रहा है इस चाप्टर में टोटल 5 practice set है और एक problem set है तो जो पहला जो practice set है that is practice set 1.1, 1.2, 1.3, 1.4 and 1.5 ये 5 भी वीडियो मैंने पहले ही upload किये हैं और अभी क्या देखने वाले हैं problem set देखने वाले so मैंने बता है था problem set में total 7 questions है so मैंने क्या किया था उसको 4 parts में divide किया था so पहले जो 3 part है that is part 1, part 2 and part 3 वो मैंने पहले ही upload किये है so आज हम देखने वाले problem set part 4 अभी part 4 में हम क्या देखने वाले question number 7 so question number 7 क्या है वो देखते हैं तो चलो start करते हैं so question number 7 में क्या है solve the following questions what problem गया आपको एक word problem है उसको क्या करना है solve करना है so क्या है question a two digit number and the number which digit interchange add up to 143 in the given number the digit in unit place is 3 more than the digit in the 10th place find the original number आपको क्या कुछ condition दी है आपको क्या निकालना है original number क्या है वो निकालना है so यहाँ पर कुछ जो explanation है solution है पूरा दिया है लेकिन कहाँ पर कई पर तो box है वो हमें क्या करना है उसको feel करना है so मुझे क्या करना पड़ेगा one by one जो sentence हो हमें फिर से read करने वाले हूँ यहाँ पर condition क्या दी थी तो जो हमारे digit है वो आपको दिये है original number क्या है वो पता नहीं उसको पता नहीं उसको क्या करना है x and y consider करना है so देखो solution में क्या दिया है place the digit in unit place is x यह already आपको दिया है आपको क्या करना है सिर्फ जहाँ पर box से वहाँ पर आपका answer लिखना है so यहाँ पर क्या है देखो and that in the 10th place is y अभी मुझे पता था क्या unit place में कौन सा number है और जो हमारा 10th place है उसमें कौन सा number है so हमने क्या consider किया unit place के लिए x consider किया और जो 10th place है उसके लिए y consider किया अभी यहाँ पर क्या दिया है the number is equals 2 अभी यहाँ पर bracket दिया है so यहाँ पर क्या दिखा दिया है देखो the two digit number and the number which digit interchange add up to 143 अब अब 10 place वाला क्या है यहाँ पर क्या है y जो है वो क्या 10 place है मतलने भी आ जाएगा 10 unit place पर क्या रहता है वही value रहती है 10 plus प्ले क्या करते हैं 10 into वही value करती है तो हमें क्या मिलता है answer मिलता है तो यह हो गया हमारा the number is equals to यहाँ पर आजाएगा हमारा 10 y plus x already आपको दिया है यह हो गया हमारा equation अभी next sentence क्या है the number obtained by interchanging the digit e अभी इसको अगने interchange किया तो मुझे क्या मिल जाएगा जो x की value है वहां के जाएगा में क्या लिखना पड़ेगा 10 की value लिखने पड़ेगी और जो y हो unit place पराजएगा बराबर हमारा क्या था जो x हो था unit place पर और जो हमारा y था वो था 10 place पर अभी क्या करना है दूनों को interchange करना है मतलब यह क्या हो जाएगा y अधर हो जाएगा x अदर हो जाएगा सो हमें answer क्या मिलने वाला है यहाँ पे हो जाएगा 10x plus y अभी यहाँ पे x पे क्यों लिखा क्योंकि मैंने क्या किया यहाँ पे interchanging the digits जो digits है वो मैंने क्या किया interchange किया अभी यहाँ पे condition क्या दी है the two digit numbers and the number of which digit interchange add up to 143 मतलब हमारा जो number है वो और जो हमने interchange किया उसका अगर मैंने addition किया तो मुझे क्या मिलने वाला है 143 यहाँ पे क्या है 10y plus x है मतलब यह वाला equation दिया है अभी second वाला equation मैंने यह निकाला है तो मुझे यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा यहाँ पे उपर लिखते मैं 10x plus y is equal to 143 जो condition दी थी वही condition मैंने यहाँ पे apply की मराबर अभी यह solve करना है यहाँ पे 10y plus x plus 10x plus y तो मुझे क्या हो जाएगा यहाँ पे 10x और x भी क्या है यहाँ पे है यहाँ पे हो जाएगा 10y plus y मैंने क्या क्या x x यहाँ पे लाएग y y यहाँ पे लाएग अभी यहाँ पे कोई ने मतलब 1 है 10 plus 1 that is 11x plus 11y is equal to 143 यहाँ पे आजाएगा 11x plus 11y यहाँ पे x और दिया है तो only write 11 now is equal to 143 अभी हमको क्या चाहिए यहाँ पे x और y की value चाहिए simple मतनल क्या है जो 11 यहाँ पे है अगर मैंने सब को 11 से divide किया तो मुझे क्या मिलने वाला है यहाँ पे जगो 11 से divide किया तो क्या हो जाएगा 11, 11 get cancelled यहाँ पे 11 get cancelled और इसको अगर 11 से divide किया तो मुझे क्या मिलने वाला है 13, 143 divided by 11 करके लिखो तो क्या आता है हमारा answer 13 आता है simple division यहाँ पर दिया है उसको क्या बोला मैंने equation number 1 यह आपको सब दिया हुआ है सिव आपको जो वहाँ पर bracket है वहाँ पर आपको क्या लिखना है answer लिखना है चलना हो from the second condition अभी second condition क्या दिया है in the given number the digit in unit place is more than the digit in the 10th place अभी यह condition है condition कैसे apply करने में बोलती यहाँ पर क्या है second condition मैं पड़ी अभी अभी क्या लिखा मैंने digit in unit place is equals to क्या condition दी है digit in the 10th place plus 3 3 से क्या है मतलब मुझे क्या करना पड़ेगा तो यह उसमें add करना पड़ेगा लेकिन 10th place वाला उसको मैंने क्या consider किया था y consider किया था मतलब मारा equation क्या रहेगा x is equals to y plus 3 और उसको मैंने इसे convert करने के बाद यह जो y है वो इधर जाने के बाद minus हो जाएगा और उसमें हमारा क्या मिलेगा equation x minus y is equals to 3 यह हो गया हमारा second equation अभी दो equation मिल गया है अभी दोनों का क्या करना है addition करना है so addition करके से करते हों पहले भी हमने देखा है so हमने क्या दोनों का addition करने के बाद मुझे मिल जाएगा यहाँ पे 16 कैसे मिलेगा देखो यहाँ पे मैंने लिया x plus y is equals to 13 और second है x minus y is equals to 3 यहाँ पे plus minus के cancel x plus x 8 मिल जाएगा बराबर यहाँ पे मिलेखो मारे x की value क्या आई 8 आई now putting this value of x in the equation 1 मुझे क्या करना है y के भी value निकालने है x and y is nothing but our original value वही मुझे निकालना है अगर मेरे x की value 8 आई so मुझे y की value निकालने पड़ेगी जो equation पसे ने वहाँ पे आप put कर सकते हो you get the same answer so we are writing here x plus y is equals to 13 यह equation 1 था उसमें अगर मैंने put किया so मुझे y की value निकालनी है so y की value यहाँ पे क्या मिल जाएगी so यहाँ पे मुझे लेखा 8 plus y is equals to 13 अभी यह 13 है और यह 8 है so यह 8 क्या हो जाएगा इदर minus हो जाएगा so 13 minus 8 is nothing but over 5 so मुझे जो y की value कितनी मिलने वाली है 5 लेकिन हमार जो original number है original value में निकालना है number निकालना है वो क्या था equation 10 y plus x मतलब मुझे y की भी value चाहिए थी x की भी value चाहिए थी so मुझे क्या किया x और y की value निकाल दी अभी क्या करना है सिर्फ simply यहापे put करना है so अगर मैंने put किया तो मुझे क्या मिल जाएगा 10 into y की value क्या है 5 u है plus 8 so 10 into 5 50 यहापे लिख दिया and 50 plus 8 is nothing but 58 वो होगा हमारा answer यही हमें निकालना था simple जो description है जो solution है वो वैसे का वैसे copy करने का और जो है उस empty box है उसमें हमें answer लिखना है जो हमने previous question में भी देखा है कैसे solve करना है addition, subtraction simple question था कुछ भी difficult नहीं था इसमें यह होगा हमारा question 7 में question 1 हो गया sub question 1 था now question number 2 question number 2 में क्या दिया है word problem है वो भी हमें solve करना है कुछ तो value निकालने पड़ेगी तो यहाँ पर question क्या दिया है वो पहले एक बार पढ़ लेते हैं तो कांता माई bought यहाँ पर दिया है 1.5 मतलब 1.5 मतलब क्या रहता है मैं बता दिया आपको kg tea and 5 kg of sugar from a shop she paid Rs.50 as return fare for rickshaw total expense was Rs.700 she paid realize that my ordering online the goods can be bought with free home delivery at the same price so next month she placed the order online for 2 kg tea and 7 kg sugar यहाँ पर देखो 2 kg tea लिया उसने बाद में क्या लिया 7 kg sugar लिया she paid Rs.880 for that find the rate of sugar and tea per kg उसने क्या किया tea भी खरीदा और क्या किया sugar भी उसने ले लिया बगर उसका जो value है per kg कितना है वो पता नहीं so मुझे वो निकालना है उसने क्या किया पहले यहाँ पे दिया 1.5 kg tea लिया बाद में क्या लिया 7 kg sugar अभी आमें क्या करना है जो पता नहीं उसको क्या करना है x consider करना है so मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया यहाँ पे लिख दिया rate the rate of tea अभी पता है के rate कितना है so यहाँ पे लिखा rate of tea b rupees x rate मतलब value आया जाएगी and that of sugar b अभी मुझे क्या करना है sugar का भी निकला है so that of sugar b अभी यह पूरा लिखना पड़ेगा word problem है तो आपको पूरा explanation required है so यहाँ पे हो जाएगा sugar कितना रहेगा मैंने क्या किया rupees y kg per यहाँ पे किया मैंने y per kg वही आपे लिखा मैंने जो बोला है वही आपे consider किया है अभी मुझे क्या करना है condition क्या दिये देखो according to first condition अभी first condition क्या दिये है so मैं एक बार लिख देती है according to first condition क्या मिल जाएगा मुझे यहापे so मैंने लिख दिया according to first condition अभी क्या condition दिये है उसने क्या किया 1.5 kg टी लिया बाद में 5 kg शुगर लिया शी पेड रुपेस 50 एज रिटेंड फेर पॉर रिक्षा टोटल एक्सपेंस वोज रुपेस 700 अभी यहाँ पे देखो मुझे क्या करना पड़ेगा मतलब जो कॉस्ट है वो मुझे निकान ली पड़ेगी यहाँ पे मैं लिखा cost of 1.5 kg टी प्लस कॉस्टो कितनी है 5 kg शुगर है so cost of 5 kg शुगर is equals to यहाँ पे क्या और क्या आइड होगा क्या पे येस क्या आइड हुआ 50 रुपीज आपे क्या क्या है उसने रिक्षा वाल को बेदे जे so यहाँ पे हो जाएगा plus fare for रिक्षा so यहाँ पे मैंने लिखे दिया है अब easy cost क्या रहेगा यहाँ पे क्या है total expense वो 700 उसने क्या किया टी बी खरीदा बाद में शुगर भी की शुगर भी ले ली और क्या किया 50 जो रुपीज है वो रिक्षा वाले को दे दिये अब भी total का उसका total जो value कितने हो गई 700 हो गई so यहाँ पे आ जाएगा is equals to total expense so यहाँ पे मैं total expense लिख दिया है so अभी जो cost है मुझे लिखना पड़ेगा मैंने क्या consider किया टी के लिए क्या consider किया x consider किया है और sugar के लिए y consider किया है तो मेरा equation क्या हो जाएगा 1 and half x plus 5y plus 50 यहाँ पे दिया था ना रुपीज already दिया था so 50 लेने का is equals to 700 yes अभी इसको यहाँ पे convert करो क्या हो जाएगा x और y हाँ पे और यह जो 50 है उइदर जाने के बाद क्या हो जाएगे minus हो जाएगा तो यहाँ पे मैंने किया 1 and half kg plus 5y is equals to 700 minus 50 यहाँ पे लिख दिया 1 and half kg plus 5y is equals to 700 minus 50 कितना होता है 650 होता है अभी इसको क्या करना है देखो यहाँ पे मैं convert कर सकती इसने मैंने क्या किया 3 by 2 1 सा 2 यह क्या हो जाएगा इसमें add हो जाएगा 1 so 3 by 2 यह आपको पता है कैसे solve करते है so 3 upon 2 kg और यहाँ पे क्या लिखते हम x लिखते है so यहाँ पे हो जाएगा x so 3 by 2 x plus 5y is equals to 650 अभी मुझे क्या करना है यह जो 2 है वो क्या करना है मुझे remove करना है so मैं क्या करने वाली multiplying both side by 2 अगर मैंने दोनों को भी multiply किया 2 क्यों 2 किया क्योंकि हापे अगर divide में है तो अगर मैंने यहापे multiply किया तो यह 2 to get क्या हो जाएगे cancel हो जाएगे so what we get so 3 x plus 5 5 x 2 क्या हो जाएगा 10y as equals 2 यहाँ पे 6 x 15 x 2 हो जाएगा 1 3 0 0 so यह हो गया हमारा equation number 1 यहाँ पे क्या लिखने का है क्या किया अपने दोनों side को क्या किया multiply किया किस से किया 2 से किया so यह हो गया हमारे first condition मैंने apply की अभी क्या है second condition क्या हो लिखना पड़ेगा मतलब according to second condition अभी second condition क्या हो देखते है then she realized that by ordering online the goods can be bought with free home delivery at the same price for next month she placed the order online for 2 kg tea and 7 kg sugar she paid rupees 880 for that उसने क्या किया next month में क्या किया 2 kg उसने क्या लिए tea लिया और 7 kg sugar लिया और उसने कितने पैसे पे किये 880 मतलब मुझे क्या करना पड़ेगा वही वाग फिर से लिखना पड़ेगा यहापे so यहापे लिख दिया मैंने cost of 2 kg tea कितना लिया उसने पहले 2 kg लिया और क्या लिया 7 kg sugar लिया so plus cost of 7 kg sugar so यहापे लिख दिया sugar is equals to क्या हो जाएगा उसका total expense so यहापे हो जाएगा total expense so is equals to क्या यहापे क्या करना पड़ेगा value put करना पड़ेगा so यहापे मैंने value put कर दिया क्या था 2 x plus 7 y is equals to expense कितना था 800 था अभी यहाँ पे कुछ डिवाइड होता है क्या simple equation दिखाय दे रहा है say equation number 2 यह होगा equation 1 and equation number 2 अभी क्या करना है देखो यहाँ पे क्या था जो हमारा previous example था previous जो question था उसमें मैंने equation लिया था 3x plus 10y is equals to 1, 3, 0, 0 अभी मुझे क्या करना है दोनों भी equation क्या करने है same करने है तब ही क्या करती है addition और subtraction कर सकती so जो मैरा equation 1 था उसको मैंने क्या किया 2 से multiply किया क्यों किया अगर मैंने 2 से multiply किया so दोनों side में मुझे क्या मिल जाएगा 6x, 6x मिल जाएगा सो मैंने क्या जो equation 1 है उसमें 3x था अगर 2 से multiply किया तो मुझे 6x मिल जाएगा और जो second equation है उसको क्या करना पड़ेगा 3 से multiply करना पड़ेगा मतलब यहापे विर क्या आ जाएगा 6x so equation 1 को 2 से multiply करो और equation 2 को 3 से multiply करो सो मैंना जो equation है वो क्या हो जाएगा 6x plus 21 is equal to 2600 से equation number 3 और equation 4 क्या हो जाएगा equation 2 को अगर 3 से multiply करने के बाग 6x plus 21y is equal to 2640 से equation number 4 अभी क्या करना है दोनों भी same दिखाए दे रहे है मतलब मुझे क्या चाहिए opposite चाहिए सो मैं क्या करने वाली यहाँ पर subtracting यहाँ पर लिखा मैंने subtracting equation 3 अभी equation 3 है यहाँ पर from 4 यहाँ पर अगर मैंने subtract किया तो क्या मिल जाएगा मुझे we get सब जो लिखरे में वो आपको important है वो लिखना है क्योंकि यह word problem है सिर्व आपको value निकाले नहीं word problem में पूरा explain करना पड़ता है आपको किसको क्या consider किया है आपकी condition क्या है पूरा आपको यहाँ पर लिखने की जरूत है सो मैंने यहाँ पर क्या लिख दा 6x plus 20y is equal to 2640 यहाँ पर 21y है सो यहाँ पर हो जाएगा 6x plus 21 is equal to 2600 यहाँ पर subtraction है मतलब नीचे वाले sign change होने वाला है सो सब जगा क्या हो जाएगा minus हो जाएगा सो नाउ 6x and यह 6x क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा सो यहाँ पर मिल जाएगा हमें y is equal to 40 2640 minus 2600 is nothing but your answer is 40 अभी मुझे से y की value निकाल ले क्या नहीं x की भी value निकाल ले है y की value किसकी थी sugar के लिए मैं consider किया था सो पर के जी जो sugar है वो क्या है 40 है rupees 40 उसकी value आ गई अभी मुझे x की value निकाल ले पड़ेगी सो मतलब जो equation मुझे percent है वहाँ पर मुझे क्या करना पड़ेगा value x की y की जो value है वो put करने पड़ेगी सो मैंने क्या किया equation जो 1 है उसमे y की value is equal to 40 अगर मैंने put की सो मुझे क्या मिल जाएगा 3x plus 10 into 40 is equals to 1, 3, 0, 0 सो यहाँ पर करो solve करने के बाद 3x plus 10 into 40 is nothing but 400 is equals to 1, 3, 0, 0 ना यह 400 इदर जाने के बाद 3x is equals to 1, 3, 0, 0 minus 400 ना 3x is equals to this subtraction कितनी आते है 900 so x is equals to 900 divided by 3 so x की value क्या हो जाएगी 300 हो जाएगी so x की value क्या है 300 है मतला and y की value क्या है 40 है so अभी मुझे क्या लिखना पड़ेगा last way the rate of tea अभी rate कितना है वही निकालना था मुझे the rate of tea is rupees कितना है 300 per kg and sugar का कितना है that of sugar is जो मैंने consider किया था sentence मैंने यहापे repeat किया sugar is rupees 40 per kg वही मैंने answer जुआ है वही आपे लिख दिया है tea का कितना है 300 per kg है और sugar कितनी है 40 per kg वही मुझे निकालना था जो उसकी value कितनी है original value क्या थी हो मुझे निकालनी मैंने अभी हो गया हमारा question number 2 now यह क्या simple था में क्या करना है उसको word में convert करना है so क्या activity है to find number of notes that Anushka had complete the following activity एक Anushka है उसकी क्या है activity है notes की वो मुझे क्या करनी है complete करनी है यहापे क्या दिया है suppose that Anushka had x notes of rupees 100 and y notes of rupees 50 Anushka एक लड़की है उसमें उसने क्या किया 10 hundred जो है 100 जो है उसमें क्या उसके बास x notes है और जो 50 rupees है उसके कितने बास notes है y notes है so मुझे क्या निकानना है आपको जहापे देखती में क्या है Anushka got rupees 2500 from Anand as denomination mentioned above equation मैं आपको दिया है आपको जहापे dash है वो निकानना में one by one आपको सब बताने वाली हूँ now third क्या दिया है if Anand would have given her the amount by interchanging the number of notes Anushka would have received rupees 500 less than the previous amount यह होगे हमारे equation number 2 अभी आपको बोला है equation 1 और equation number 2 that is nothing but यह क्या है consideration है यह हमारा first condition है और यह है हमारी second condition और बाकिची जो step है वो हमें पता ही है और यहाँ पर हम क्या निकालने वाले हमारा final answer यहाँ पर तेलो देखते में क्या लिया मैंने यहाँ पर क्या है suppose दिया है जो दिया है वो फिर एक बार लिख देती हूँ so Anushka had यहाँ पर लिख दिया Anushka had कितना दिया है x notes है so यहाँ पर हो जाएगा दिया था वही मैंने लिख दिया अभी condition क्या है Anushka got rupees 2500 from Anand as denomination mentioned अभी देखो यह उसने क्या किया यह हो गया हमरी first condition है तो यहाँ पर लिख दो according to first condition क्या condition दिया है जो उसकी hundred है जो value आपने दिया है hundred की notes है so यहाँ पर हो जाएगा hundred x plus 50 y अभी hundred x क्यों लिया क्योंकि क्या है hundred के लिए मैंने क्या consider किया x note consider किया और जो y notes है वो क्या है 50 है और उन दोनों की अगर addition की तो मुझे क्या मिलने वाला है 2500 वही मुझे दिया था so मैंने क्या किया जहाँ पर hundred है वहाँ पर x दे दिया और जो 50 है वहाँ पर y दे दिया so मैंने एक्वेशन क्या हो जाएगा hundred x plus 50 y as equals to two five zero zero अभी मुझे क्या करना है simplest करना है can I divide whole by and both side by 50 अगर मैंने अगर दोनों side का अगर 50 से divide किया कर सकती मैं hundred को भी जाता है यहाँ पर भी 50 है यहाँ पर भी 50 से divide होता है so अगर 50 से divide करने के बाद क्या मिलता है मुझे 2x plus y as equals to 50 मैंने क्या किया 50 से अगर divide किया तो मुझे यह equation मिलता है so यह हो गया हमारा equation number one अभी हमें क्या निकानला equation number two यहाँ पर दिया है आपको equation number two लेकिन condition है so condition क्या है if Anand would had given her the amount by interchanging the number of notes उसने क्या किया जो notes है वो क्या किया interchange किया अनुष्का ओर रहा रेस्ट फिस 500 less than the previous amount उसकी जो value है उसकी जो amount है वो क्या हो जाएगी less हो जाएगी कितने दी है 500 less than the previous amount जो उसकी previous amount थी उसमें से 500 less amount उसकी पास है so हमें क्या लिखना है यहाँ पर according to second condition अभी second condition क्या दिया आपको यहाँ पर मैंने बोला है so अगर मैं interchange किया मतलब x के जगा y आ जाएगा और y के जगा x आ जाएगा so यहाँ पर मिल जाएगा 100y plus 50x is equal to 2000 अभी 2000 क्यों लिया क्योंकि यहाँ पर क्या था 2500 था उसको loss कितना हुआ 500 उसके बस कम है मतलब 2500 minus 500 क्या हो जाएगा हमारा answer 2000 मिल जाएगा बराबर so मैंने क्या क्या subscribe करके उसको equation number 2 बोल दिया अभी यहाँ जो equation 2 है उसको अगर 50 से अगर मैंने x plus 2y is equal to 40 ऐसा भी लिख सकती मैं यहाँ पर अगर 2x यहाँ पर लिख दिया यहाँ पर y है is equal to 40 अभी मुझे क्या करना है पहला x लिखना है बाद में y लिखना है so मैंने equation क्या हो जाएगा x plus 2y is equal to 40 क्यों लिखा है ऐसा मैंने चलो देखते हैं one by one यहाँ पर क्या था यहाँ पर था 100 यहाँ पर था 50 अगर मैंने divide किया तो मुझे मिलता है x plus 2y is equal to 40 x plus 2y is equal to 40 equation मिल जाएगा अगर मैंने उसको interchange किया तो मुझे equation मिल जाएगा 2x plus 4y अभी अभी जो यह 4y है वो केसे आता है वो देखते हैं तो यहाँ पर क्या था हमारा previous example था equation था यहाँ पर 2x था यहाँ पर मैं 2x कर सकती है तो मुझे क्या करना पड़ेगा जो equation है उसको अगर मैंने 2 से multiply किया तो मैंना equation क्या हो जाएगा यहाँ पर 2x आजएगा यहाँ पर क्या हो जाएगा 4y हो जाएगा मतलब मुझे कोई भी एक variable क्या करना है सेम करना है तो मैंने क्या किया जो equation यह है दिया अभी निकाला है उसको अगर 2 से multiply किया तो मुझे मिल जाएगा 2x प्लेस 4y is equals to 80 40 into 2 is nothing but 80 तो इसको वो ले equation number 2 यह है तो मैंने यहाँ पर लिखा subtracting equation 1 from 2 जो मैरा equation 1 है उसमें से मैंने क्या किया 2 को अगर subtract किया तो मुझे क्या मिल जाएगा यहाँ पर लिखा V gate तो यहाँ पर कॉमा आ जाएगा equation लिख दो 2x प्लेस 4y is equals to 80 minus x यहाँ पर मैं बाद में minus जो है वो sign change करने वाली हूँ so 2x plus y is equals to 50 यहाँ पर हो जाएगा subtraction है इसके लिए यह 2x minus 2x get cancelled now यहाँ पर plus 4 है यहाँ पर क्या है 1 है so यहाँ पर आ जाएगा 3y is equals to 30 अभी मुझे क्या निकालना है y की value निकालनी है so y is equals to 30 divided by 3 so y की value क्या मिल जाएगी 10 मिलने वाली है so y की value मिली मुझे 10 अभी मुझे क्या करना x की भी value निकालनी है so जो equation पसंद है वहाँ पर y की value पुट कर दो suppose मैंने equation 1 लिया उसमें अगर मैंने y की value पुट की तो मुझे क्या मिल जाएगा 2x plus 10 is equals to 50 y के जगा पुट किया 10 so यहाँ पर हो जाएगा 2x is equals to 50 minus 10 so 2x is equals to 50 minus 10 is nothing but 40 so x is equals to 40 divided by 2 so that is 20 so x की value हो जाएगी 20 y की value हो जाएगी 10 यही मुझे निकालना था so last में मैंना answer क्या आजाएगा Anushka had हमें क्या निकालना है जो हमें what problem में दिया है वही हमें name लेना है सिर्फ x और y हमें नहीं पूचा है जो पूचा है वो पूरा sentence यहाँ पर mention होना चाहिए so last में हम लिखने वाले Anushka had 20 notes of अब x किस के लिए consider किया था हमने 100 के लिए consider किया था so 20 notes of rupees 100 and 10 notes of rupees 50 y के लिए जो consider किया था y की value 10 आई so y notes of rupees 50 50 के लिए हमारा answer आया 10 और 100 के लिए हमारा 20 yes यह भी मुझे निकालना था Anushka had 20 notes of rupees 100 and 10 notes of rupees 50 so यह हो गहा हमारा final answer बहुत easy था कुछ भी नएस तिर्फ हमें क्या देखना है condition क्या दी है और equation अगर आपको आ गए so आपको क्या करना है वो पता है addition, subtraction तो सबको आती ही है और क्या करना है सिफ unknown की value निकालनी है so वही हमने यह आपे किया जो हमारे 3 question हमने देखे वही में same step हमने apply की है now question number 4 so question number 4 में क्या है simple equation दिखाए दे रहा है आपको simple भी हो जाएगा चलो देखते है क्या है some of the present age of Manish and Savita is 31 Manish is 3 years ago and 4 times the age of Savita find their present age हमें क्या निकालना है उसके present age निकालना है so जो पता ने उसको क्या consider करना है x and y so चलो consider करते है so यहापे मैंने लिख दिया the present age हमें क्या निकालना है present age निकालना है सो यहाँ पर मैंने लिख दिया the present age of manish फ़र्स कौन है manish है सो मैंने manish लिया manish and savita दोनों के नाम यहाँ पर मैंने mention किये b x years अभी यहाँ पर क्या है age निकालना है मतलब आपको unit लिखने की जरुवत है x years and y years respectively मैंने क्या किया उसके age को consider किया x on y जो मैंने manish है manish के लिए मैंने x consider किया सवीता के लिए क्या consider किया y years consider किया अभी मैंने पास equation क्या है दियो condition क्या दिया sum of present age of manish and savita is 31 आपको क्या दिया है present age क्या है यहाँ ने consider किया है x and y consider किया है उन दोनों की sum sum is nothing but our addition उन दोनों के addition कितनी है 31 दी है सो मेरे जो first condition है सो यहाँ पे मैं लिख दिया according to first condition सो first condition क्या है दोनों की sum मतलब x plus y is equals to 31 से equation number 1 जो आपको दिया है वही मैंने आपे mention किया जो यह होगा है हमारे equation number 1 अभी जो equation number 2 है उसके लिए क्या बोला है मनेश is 3 years ago हमें क्या निकालना है 3 years ago निकालना है ago बोला तो आपको क्या करना है subtraction करना है सो यहाँ पे लिखो 3 years ago सो क्या मिल जाएगा हमें अगर मैंने पीछे गई सो मुझे मिल जाएगा जो मनिश का age है मनिश के लिए मैंने क्या consider किया है x consider किया है so minus age will be x minus 3 years क्या किया 3 years क्या क्या back किया मतलब क्या हो जाएगा minus हो जाएगा present age minus 3 3 years बोला है तो 3 years के लिए हमें क्या करना पड़ेगा minus करना पड़ेगा और जो सवीता है सवीता का age क्या हो जाएगा यहाँपे so सवीता age is equals to y minus 3 यहाँ पर क्या सिर्फ चेंज किया मैंने X and Y मनिश के लिए था X और सविता के लिए था Y अभी मुझे second condition क्या दी है यहाँ पर दिया था जो second है वो four times the age of सविता अभी जो second condition है वो क्या हो जाएगी देखो यहाँ पर लिखना पड़ेगा according to second condition क्या condition दी है X minus 3 मतलब जो हमारा three years ago का age है वो हमने consider किया है मनिश का age वो कितना है four times of सविता बड़ सविता का age कितना है Y minus three four times बोल है तो हमके क्या करना पड़ेगा four से multiply करना पड़ेगा जो age previous था three years पहले था सो मैंने आपे क्या किया X minus 3 is equal to four into y minus three अभी क्या करना है उसको solve करना है So X minus 3 is equal to four y minus touchscreen अभी क्या करो X y क्या करो हमें क्या करना है define करना है X y की value निकाल लिए है So equation क्या हो जाएगा X minus four y is equal to minus twelve plus three मैंने क्या किया constant जो है वो rhs में लिखे right side में लिखे So X minus four y is equals to minus 12 plus 3 कितना होता है minus 9 यह हो गया हमारे equation number 2 वही मुझे निकालना था equation 1 भी मिल गया equation number 2 भी मिल गया अब यह देखो कुछ common है क्या कुछ करने के जरुएत है क्या यहाँ पर x है यहाँ पर भी x है variable भी coefficient भी क्या है same है सो मुझे क्या करना पड़ेगा subtract करना पड़ेगा सो मैंने यहाँ पर किया subtract सो subtract करने के बाद क्या मिल जाएगा मुझे x plus y is equals to 31 and x minus 4 y is equals to minus 9 यहाँ पर subtraction है मतलम नीचे वाले sign क्या हो जाएगे chain सो यहाँ पर होगा minus plus and plus हमें क्या करना है अपो जिर sign करना है वो पता ही है आपको यह x और x क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा सो y minus 4 है यहाँ पर क्या है 1 है सो 1 minus यहाँ पर क्या करेंगे हम addition का apply करेंगे जो bracket वाला sign हो हम consider करते है सो 1 plus 4 that is 5 y is equals to 31 plus 9 that is nothing but 40 सो y की value क्या मिल जाएगी 40 divided by 5 is nothing but 8 सो y की value यहाँ पर क्या मिल जाएगी हमें 8 मिलने वाली है अभी क्या निकालना है y की value खतम हो गई complete हो गई सो हमें क्या निकालना x की value निकालना है सो x की value हम क्या करते है जो equation पसंद है वहाँ पर put करते है सो x plus 8 कौनसा equation consider किया suppose मैंने first जो equation है वह consider किया सो मुझे क्या मिल जाएगा x plus 8 is equal to 31 सो यहाँ पर जो 8 है वो मैंने value का put कर दी y की value मिल जाएगी यहाँ पर 8 मिल लेगा है सो यहाँ पर मैंने क्या किया 8 वहाँ पर put कर दिया है so x is equal to 31 minus 8 सो x की value क्या मिल जाएगी कि दोनों का subtraction करने के बाद 23 सो यह हो गया हमारे x की value और y की value हमने पहले निकाल दी है so y की value कितनी थी हमारे 8 थी और x की value 23 हम अभी क्या करना है हमें यह निकाल लेगे x और y जो हमने consider किया थे वो क्या किया था हमने present age consider किया था तो यहाँ पे हो जाएगा the present age जो हमने first sentence consider किया था उसकी जगा में क्या लिखना है x के जगा उसकी value और y के जगा उसकी value so the present age of Manish Manish के लिए क्या consider किया था x consider किया था and Savita Savita के लिए का consider किया था y consider किया था so उसका x की value क्या है 23 आए मतलब मनिश्क का एज है 23 years and सभीता का एज है 8 years respectively जो मेरा first sentence था उसमें क्या किया सिर्फ मैंने x के जगा जो value है वो put कर दी x and y के जगा yes so यह हो गया हमारा final answer हमें क्या निकाला प्रेजेंटेज निकाला जो मुझे पुच्छा था बोला था निकालने के लिए वो मैंने यहाँ पर कर लिया है अभी question number जो next है कुनसा question है question number 5 तो यह था हमारा question number 4 यह बहुत simple है कुछ भी नहीं simple यहाँ पर solution था simple condition यहाँ पर दी थी कुछ multiply division करने के कुछ जरुएत नहीं थी डिरेकले हमें क्या मिला answer मिला now the next question that is question number 5 तो अभी question number 5 क्या है एक factory है उसके कुछ workers है उसके क्या दिया है ratio दिया है किया देखते हैं अभी यहाँ पर क्यार करते रीट करते हैं question In a factory the ratio of salary of skilled and unskilled workers is 5 US to 3 अभी आपको क्या दिया है ratio दिया है value दिये नहीं है उसकी salary की कुछ rupees अगरा कुछ यहाँ पर नहीं दिया है So now the total salary of one day of both of them is rupees 720 Find daily wages of skilled and unskilled workers हमें क्या निकाला है उन दोनों का क्या निकालना है Wages of skilled workers निकाला है और unskilled भी निकालना है So जो पताने उसको क्या consider करना है x and y So हमारा first क्या है जो नहीं पता उसको x and y consider कर दो So late the daily wages क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पर यहाँ पर ने put किया of कौन-कौन से worker है skilled and unskilled So skilled workers भी उसके लिए मैंने क्या consider किया x consider करती मैं rupees x है salary मतलब rupees आ जाएगा x and that of unskilled workers and that of unskilled workers So यहाँ पर मैंने लिखा किसके लिए क्या consider किया है आपर क्या मिल जाएगा हमें b rupees y so जो skilled है उसके लिए मैंने x consider किया है और जो unskilled है उसके लिए मैंने rupees y consider किया है अभी क्या करना है सिप condition देखना है so condition क्या है चलो first condition देखते है so हमारा काम क्या है पहले according to first condition जो मैंने previous video में जो मैंने previous example में भी बताया है so first condition क्या है now in salary the ratio of salary of skill and unskilled workers is 5 as to 3 अभी यह जो worker से कौन-कौन से है skill and unskilled उन दोनों का ratio कितना है 5 as to 3 5 ratio मतलब क्या numerator or denominator form मतलब x upon y मैंने क्या consider किया है उसको x और y consider किया है उन दोनों का ratio है 5 as to 3 अभी मुझे क्या करना पड़ेगा ratio तो मुझे नहीं चाहिए अगर मुझे equation solve करना equation के value निकालना है simultaneous equation solve करना है तो मुझे equation चाहिए लेकिन यहाप equation दिया है क्या नहीं तो मुझे क्या convert करना पड़ेगा जो इसको form में दिया है numerator or denominator के form में है उसको क्या करना पड़ेगा equation के form में convert करना पड़ेगा तो मुझे क्या क्रॉस multiply किया so what we get 3x is equal to 5y यह इधर जाने के बाद क्या हो जाएगा 3x minus 5y is equal to 0 यह हो गया हमारा equation number 1 अभी equation number 2 में क्या दिया है total salary of one day of both of them is रुपेश 7.20 उन दोनों की salary क्या है one day की 7.20 दोनों मिलके मतलब क्या है जो second यह equation है second जो condition है वह आपर यहापर लिखनी पड़ेगी हमे so according to second condition क्या condition दी है दोनों की जो salary है वो क्या है रुपेश 70 है दोनों की addition करने पड़ेगी so मैंने क्या consider किया है x and y so x plus y is equal to 720 अभी हो गया हमारा equation number 2 बराबर so अभी जो equation number 2 है उसके हमें क्या करना पड़ेगा convert करना पड़ेगा equation 1 और दिया है 1 and 2 लेकिन हमें कुछ difference दिखाई दे रहेगा यहापर यहापर 3 है यहापर क्या है 1 है यहापर minus y है यहापर 1 है मतलब कुछ भी यहापर same नहीं है so मुझे same करना पड़ेगा coefficient लेकिन मैंने हापर क्या किया 5 से किया अभी क्या हो जाएगा अगर 5 से multiply करने के बाग 5x plus 5y as equals to 720 multiplied by 5 कितना होता है 3600 so यह हो गया हमारा equation number 3 अभी मैं क्या करती हूँ easily यहापर solve कर सकती हूँ क्योंकि हमें अगर 5 यहापर multiply minus 5 क्यों ने लिया आपको दोनों भी क्या करना पड़ता है फिर से time change करो लेकिन हमें directly अगर 5 से multiply किया so मुझे equation मिलता है अभी क्या करना है simple addition so adding equation 1 and 3 यहापर देखो equation था 1 so adding equation 1 and 3 दोनों भी अगर मैंने add किये तो क्या मिल जाएगा मुझे 3x minus 5y is equals to 0 and 5x plus 5y is equals to 3,600 addition है मतलब time change होगे नहीं होने वाला है so यहापर plus 5y minus 5y get cancelled now 3 plus 5 that is 8x is equals to 3,600 so x की value क्या हो जाएगी अगर दोनों को divide किया तो क्या मिल जाएगा है so 450 so this is nothing but the value of x लेकिन मुझे value of x चाहिए क्या नहीं मुझे क्या चाहिए यहापर क्या बोला था क्या पूचा था हमें क्या चाहिए skilled workers निकालना है और unskilled भी workers निकालना है उसकी चाहले कितनी है so मैंने क्या लिखा यहापर जो x की value कितने आई मेरी हापर 450 आए गई है अभी मुझे क्या निकालना है y की value निकालना है मतलब मुझे क्या करना पड़ेगा जो equation मुझे पसन है वहापर अगर मैंने x की value put कर दी so मुझे y की value मिल जाएगी so हमें क्या करती equation 1 है उसमें अगर x की value put करने के बाद क्या मिल जाएगा 3 into 450 minus 5y is equal to 0 so 3 into 450 is nothing but 1350 minus 5y is equal to 0 अभी यह जो 5y इधर जाने के बाद क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा so 1350 is equal to 5y so y की value अगर divide कर so 1350 divided by 5 अगर divide किया तो क्या मिल जाएगा 5 1 चा 5 5 2 चा 10 5 7 चा 35 and 0 so y की value क्या मिल जाएगा हमें 270 so x और y की value निकाल लें लेकिन हमने क्या किया था x और y consider किया था x और y equation में दिया नहीं था so जो consider किया था फिर से वहाँ पर पूट कर दो so यहाँ पर मैंने लिखा the daily wages यहाँ पर जो पूचा है वही मैंने फिर से लिखा of skill workers हमें skill भी निकाल ले है और क्या निकाल ले है unskill भी निकाल ले है so skill के मैंने क्या consider किया था x consider किया था so rupees 450 x की value किया है मेरी 450 आई और y की value is nothing but and that of unskill workers unskill के लिए मैंने क्या consider किया था y consider किया था मतलब मुझे y की value निकाल ले पड़ेगी so unskill workers is rupees कितने आई y की value 270 so यह हो गया हमारा final answer बहुत easy है कुछ भी नहीं यह भी बहुत simple था अभी next question है हमारा question number 6 that is the last question in question number 7 so क्या है question number 6 वो देखते है now question number 6 तो question number 6 में क्या है बहुत बड़ा question दिखाय दे रहा है बहुत simple है कुछ भी tension लेने की जरुवत नहीं है सिर्फ दिखने के लिए बहुत बड़ा है हूँ so चलो देखते है क्या है places A and B are 30 km apart and they are on a straight road Amidz travels from A to B on bike at the same time Joseph starts from one bike travels towards A they meet each other after 20 minutes उन्होंने क्या किया दोनों का भी जो रूट है वो क्या दिखने था लेकिन after 20 minutes क्या हो जाएगा उनका जो value है उनकी जो speed है दोनों भी एक ही जगा मिलते है कब मिलते है 20 minutes के बाद if Joseph would have started from B at the same time but in the opposite direction instead of towards A Amidz would have caught him after 3 hours find the speed of Amidz and Joseph हमें क्या निकालना है दोनों की भी speed निकालनी है तो speed पता है क्या नहीं जो पूचा है वही हमें क्या करना है पहले consider करना है सो मैंने यहाँ पे लिख दिया late the speed of speed निकालनी है सो यहाँ हो जाएगा the speeds of Amidz and Joseph क्या पता है क्या कितनी है नहीं है सो मैंने क्या किया speed है मतलब मुझे यहाँ पे unit ध्याम में रखना है अगर आपने unit नहीं लिखा तो आपके mouse जाने वाले है सो हमें वहाँ पे unit लिखने की जरिवत है सो यहाँ पे क्या हो जाएगा जो सेफ और जो हमीद है उन दोनों का अगर मैंने स्पीड सो क्या हो जाएगा x km per hour and y km per hour यह हो जाएगा हमारा उन दोनों का मैंने क्या किया कंस्ट्रेशन किया जो स्पीड है वो क्या है x km per hour है for हमेद and for जो से y km per hour अभी यह मुझे पूचा था अगर यहाँ पे देखो यहाँ पे क्या बोला है आपको 20 minutes के बाद वो क्या होता है एक ही जगा मिलते है सो आपको यह पता है सो यहाँ पे मैंने लिख दिया distance traveled कितना distance उनने travel किया सो distance traveled by हमेद in 20 minutes उन्होंने क्या किया 20 minutes के हमें निकालना है सो 20 minutes कैसे निकालने वाले हम सो that is 1 upon 3 hours अभी 1 upon 3 hours क्यों लिखा है यहाँ पे सो यहाँ पे बोलती मैं 1 upon 3 hours अभी यहाँ पे hours के लिए क्या कंस्ट्रे किया है हमेद है सो 1 upon 3 hours एक्स किलोमेटर हो जाएगा सेम फोर हम क्या लेंगे य के भी लेने वाले है सो अभी क्या हो जाएगा 1 upon 3 य हो जाएगा सो यहाँ पे क्या करना है जो condition दी थी वहीं मैंने यहाँ पे apply की सो यहाँ पे हो जाएगा यह हो जाएगा हमेद के लिए अभी जोसेफ के लिए भी क्या हो जाएगा सो यहाँ पे मैंने लिख दिया distance travel by क्या हो जाएगा distance travel किसके लिए लेंगे जोसेफ के लिए लेने वाले है सो distance travel by जोसेफ in क्या हो जाएगा 1 upon 3 hours as equals to 1 upon 3 y km, मतलब क्या है 1 upon 3 is nothing but 20 minutes तो उसके लिए मैंने क्या किया, fraction में convert किया तो हमारी यह हो जाएगी जो consideration नहीं था condition नहीं थी, यह क्या हमारा सिफ consideration करने के बाद 20 minutes के बाद कितना time होता है km में वो मैंने उसको consider किया अभी हम आने वाले condition पे so क्या पे कुछ condition दी है so according to first condition, अभी first condition क्या दे रखी है हम देखना पड़ेगा so क्या है first condition यहाँ पे दिया है place A and B are 30 km apart and they are on a straight road हमें travels from A to B on bike at the same time Joseph starts from wow bike travel towards A अभी देखो मतलब क्या हो जाएगा दोनों की भी addition कितनी है 30 km है दोनों भी क्या करते है same road से straight road से जाने वाले है मतलब same उनकी दोनों की speed होने वाली है so मैंने क्या किया दोनों का भी addition करने की बाद उसकी speed mention की मतलब 1 upon 3 x plus 1 upon 3 y as equals to 30 so यह क्या हो जाएगा हमारे equation number 1 लेकिन मुझे क्या चाहिए simplest चाहिए so मैं क्या करते हूँ उसको क्या करते हूँ थोड़ा simplest form में करते हूँ तो simplest form में क्या कर सकती हूँ यहाँ पे 3 है अगर मैंने दोनों जगा अगर 3 से multiply किया तो क्या हो जाएगा यह और 3 यह 3 क्या हो जाएगा और इसमें क्या हो जाएगा 30 multiply हो जाएगा 3 multiply हो जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा मेरा equation x plus y is equal to 9 क्या क्या मैंने equation यह जो equation था उसको मैंने क्या क्या multiplied by 3 किया अगर मैंने 3 से multiply किया तो यह 3 और यह 3 क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा और 30 में क्या हो जाएगा 3 multiply हो जाएगा अभी क्या बोल सकते है आप इसको equation number 1 बोल सकते हो अभी क्या करना है बाद में क्या बोला है जो 3 hours से आपे mention क्या है हमिद would have caught him after 3 hours उसने क्या किया हमिद ने जो से को 3 घंडे के बाद क्या किया उसों दोनों भी एक साथ में पहले का का था 20 मिनिर्स में आये थे लेकिन अभी क्या है 33 hours में आ गये है सो मुझे 3 hours के लिए निकालना पड़ेगा सो मैंने यह आप लिए का distance travel क्या condition दी है distance travel by हमेद अभी हमिद क्या बोला है जोसेफ कभी उजे वैसे निकालना पड़ेगा सो distance travel by हमेद कितना होगा 3 hours है मतलब is equals to सो इन 3 hours है आपे mention कर सकते हो 3 hours is equals to 3x km अभी distance है मतलब km आया क्योंकि हापे hours मैंने अल्ड़री लिया है और for जोसेफ is equals to 3y km सो यह हो गया हमेद के लिए 3x और जोसेफ के लिए 3y अभी condition क्या दी है according to second condition क्या condition दी है second condition क्या है now if जोसेफ उड़ाव started from B at the same time but in the opposite direction मतलब क्या instead of towards A हमेद would have caught him after 3 hours सो मैंने जो condition है मतलब इन दोनों की subtraction हो करने वाली मैं क्यों करने वाली क्या हो जाएगा दोनों भी क्या है opposite direction है opposite direction is nothing but यह A से जा रहा है तो दूसरा क्या आने वाला है towards B yes सो मेरा जो answer हो जो क्या रहेगा equation subtract में रहने वाला है because opposite direction is there so we are taking 3x minus 3y is equals to क्या दिया है दोनों की addition कितने आने वाले है 90 दिया है 30 दिया है 30 हमने यहापे ले लिया है यहापे दिया था 30 so यहापे भी क्या लिया 30 लिया say हो गया equation number 2 अभी इसको कुछ convert कर सकते क्या divide कर सकते 3 से so मैंने क्या क्या उसको 3 से अगर divide किया तो मुझे क्या मिलने वाला है x minus y is equals to 10 say equation number 2 अभी दोनों भी equation मुझे मिल गए है अभी मुझे क्या करना है दोनों भी equation solve करने अभी कैसे solve करने वाली में दोनों भी क्या दिखाए दना है जो equation था first equation x plus y is equals to 90 और जो second equation था x minus y is equals to 30 यह equation 1 है यह equation number 2 है यहापे plus minus है मतलब क्या करना पड़ेगा simple addition करने पड़ेगी यहापे लिख दिया मैंने adding equation कौन-कौन सी equation है 1 and 2 दोनों भी अगर add किये तो मुझे क्या मिल जाएगा we get तो क्या करो x plus y is equals to 90 x minus y is equals to 30 so plus y minus y get cancelled x plus x 2x and 90 plus 30 is nothing यहापे 10 है न so यहापे क्या हो जाएगा 10 है so यहापे भी 10 so 90 plus 10 is nothing but 100 so x की value क्या मिलने वाली है 50 लेकिन मुझे x की value चाहिए क्या so यहापे मैंने क्या किया था x की value यहापे लिए थी 10 लिए थी बराबर so यहापे भी मैंने यहापे mention किया x की value क्या है x minus y is equal to 10 है यहापे भी 10 है और जो first equation था उसमें 90 था yes so यह होगा है हमारे x की value लेकिन मुझे x की value चाहिए क्या मैं क्या करती हूँ x और y की जो value वह वैसे की वैसी निकाल देती हूँ so y के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा कोई भी equation consider करो उसमें value put करो so क्या हो जाएगा चलो देखते हैं कौनसा equation consider करो suppose मैंने equation 1 consider किया so क्या मिल जाएगा मुझे 50 plus y is equal to 90 यह equation था ना x plus y is equal to 90 वाला उसमें मैंने क्या कि x की value क्या की 50 consider की जो मैंने भी निकाल ली है so y की value मुझे क्या मिल ले वाली है 90 minus 50 that is y is equal to 40 yes मलदब x और y की value दोनों भी value मुझे मिल गई है y मुझे निकालना है x और y मैंने क्या consider किया था the speed of किस के लिए को ला था हमेद so हमेद के लिए क्या consider किया था x consider किया था and joseph के लिए क्या consider किया था y consider किया था the speed of हमेद and joseph are 50 km per hour and 40 km per hour मैंने क्या लिखा पहले हमेद का कितना है 50 है मतलब x की value लिखी और y का कितना है 40 है for joseph respectively ये क्या किया मैंने वो answer निकाल दिया जो मैंने first में consideration किया था वही मुझे last में उसके answer लिखना है x के जगा से value पुट करो और y के जगा भी value पुट करो we get the answer ये हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा पूरा chapter जो है first जो chapter है linear equations in two variables with all practice set with all problems with all problems set 1 हमें यहाँ पे क्या हो जाएगा complete हो गया है बराबर आपको क्या करना है सब वीडियो क्या करना है revise करना है और जो equation 1 है मतलब जो practice set हमारे 5 practice set है one problem set है मतलब 5 वो और problem set के मैंने 4 parts बता है मैं बूरा chapter के लिए आपको कितने वीडियो मिलने वाले है 99 वीडियो आपको मिलने वाले है सब वीडियो यहाँ पर देखने है description box में उसकी link भी दे रखिये मैंने अगर वीडियो पसंद आया तो please like, share and subscribe to our channel and thanks for watching our video मिलते हैं next video में next concept के साथ तब तक के लिए bye bye